आखिर उद्योग मंत्री राजवर्धन सिंह दत्तिगांव ने रिजॉर्ट क्यों तुड़वाया? सदन में वीडियो वाली बात में क्यों बौखलाए राजवर्धन सिंह? इन्वेस्टर समिट के पहले मुश्किल में फंसे उद्योग मंत्री राजवर्धन सिंह दत्ती गाँव के कारनामों से जुड़े और मामले जल्द आएँगे सामने। देखिए भोपाल से विजया पाठक की खास रिपोर्ट। कहते हैं ना, जब व्यक्ति गलत होता है तो वह घबराहट में सच उगल देता है। ऐसा ही कल विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव के दौरान हुआ। कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी ने कहा कि एक मंत्री के खिलाफ वीडियो आने पर रिजॉर्ट क्यों तुड़वा दिया है। इसके जवाब में राजवर्धन सिंह दत्तीगांव खड़े हो गए और आनन फानन में एक कांग्रेस के एक नेता पर ही रेप करने का आरोप जड़ दिया और कहा कि उस बहन पर भी कुछ बोलो जिसके साथ गलत हुआ है, उसको भी न्याय दिलाओ। यहाँ पर देखना भी दिलचस्प होगा कि सदन में जीतू पटवारी ने किसी भी मंत्री या नेता का नाम नहीं लिया था, फिर अचानक से दत्ती गाँव क्यों हड़बड़ाहट में खड़े हो गए और पटवारी की बात का काउंटर करने लगे। इस काउंटर से साफ साफ दिख रहा है कि चोर की दाढ़ी में तिनका है। राजवर्धन सिंह दत्तीगांव ने रैपिस्ट का काउंटर रैपिस्ट खड़ा किया। मतलब साफ है कि दत्तीगांव पर लगा आरोप सौ फीसदी सच है। सरकार को तुरंत इस मामले में संज्ञान दर्ज कर जाँच लागू करना चाहिए। साथ साथ हनी ट्रैप मामले में भी राजवर्धन सिंह दत्तीगांव का मामला खोलना चाहिए। सरकार को अपनी फजीहत से बचने के लिए तुरंत ही इन्हें मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर देना चाहिए। मंत्री दत्तीगांव का चेहरा हुआ बेनकाब। मध्य प्रदेश सरकार में उद्योग विभाग जैसा महत्वपूर्ण मंत्रालय संभाल रहे मंत्री राजवर्धन सिंह दत्तीगांव का घिनौना चेहरा जनता के सामने आ गया है। राजवर्धन सिंह के इस घिनौने कारनामे ने देश भर में मध्य प्रदेश सरकार की छवि को धूमिल कर दिया। एक तरफ जहाँ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान खुद मुंबई, दिल्ली, बेंगलोर सहित प्रमुख शहरों में जाकर प्रदेश में निवेश लाने और प्रदेश की छवि को निवेश के बनाने को लेकर निरंतर प्रयास कर रहे हैं, वहीं दत्तीगांव जैसे मंत्री जनता के टैक्स के पैसे को अपने गलत कामों में उड़ाने में जुटे हुए हैं। मध्य प्रदेश सरकार, भाजपा और संगठन को इस पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए आगामी इन्वेस्टर समिट के पहले राजवर्धन सिंह दत्तीगांव को सरकार से बर्खास्त कर अन्य मंत्रियों और अफसरों को एक कड़ा संदेश देना चाहिए कि पार्टी और सरकार गलत व्यक्ति को किसी भी तरह से बर्दाश्त नहीं करेगी। इन्वेस्टर समिट के पहले लगा सरकार को बड़ा झटका। प्रदेश के उद्योग मंत्री राजवर्धन सिंह दत्तीगांव का घिनौना चेहरा सामने आने से प्रदेश सरकार को पूरी तरह से बैकफुट पर लाकर खड़ा कर दिया। पूरा प्रदेश इस समय इन्वेस्टर समिट की तैयारियों में जुटा हुआ है। ऐसे में दत्तीगांव पर बलात्कारी होने का लगा आरोप कहीं न कहीं प्रदेश सरकार के लिए बड़ा झटका है। देखा जाए तो ये सिर्फ प्रदेश सरकार के लिए ही नहीं बल्कि प्रदेश के उस हर बेरोजगार युवाओं के लिए बड़ा झटका है जो आगामी इन्वेस्टर समिट में आने वाले उद्योगपतियों से मिलने वाले सकारात्मक परिणामों के बाद खुद को रोजगार से जुड़ता हुआ महसूस कर रहा था। क्या डरा धमकाकर बदलवा दिया गया लड़की का बयान। कुछ दिन पहले धार जिले के एक होटल में पहुँची एक हाई प्रोफाइल लड़की ने जिस कॉन्फिडेंस के साथ राजवर्धन सिंह दत्तीगांव को रैपिस्ट और बलात्कारी कहा था, मामला सामने आने के बाद राजवर्धन सिंह दत्तीगांव के आदमियों ने पहले जहाँ होटल में पहुंचकर तोड़फोड़ की, उसके बाद लड़की को डरा धमकाकर उसे ये कहने पर मजबूर कर दिया कि सोशल मीडिया पर जो वीडियो चल रहा है और दत्तीगांव जी के ऊपर जो आरोप लगाए जा रहे हैं वे सब गलत है। ऐसे में एक तरफा जहाँ राजवर्धन सिंह दत्तीगांव की भूमिका संगीन दिखाई पड़ रही है, वहीं दूसरी तरफ घटना के कुछ घंटों बाद लड़की का दूसरा वीडियो सामने आना इस बात की ओर साफ इशारा करता है कि बेबस लड़की दत्तीगांव के आतंक से कितना सहमी हुई है।
सरकार के लिए बनी असमंजस की स्थिति। मध्य प्रदेश सरकार के लिए अब बड़ी असमंजस की स्थिति बन गई है। जनवरी के पहले सप्ताह में होने जा रहे विश्व ख्याति प्राप्त उद्योगपतियों के साथ इन्वेस्टर समिट का प्रतिनिधित्व कैसे रेपिस्ट का आरोप लगे मंत्री से करवाए। सूत्रों के अनुसार शिवराज सरकार ने इन्वेस्टर्स समिट में आने वाले उद्योगपतियों की अगुवानी के लिए राजवर्धन सिंह दत्तीगांव के स्थान पर किसी दूसरे मंत्री के नाम पर विचार करना शुरू कर दिया है। मंत्रालय की एक बैठक में खुद प्रदेश के आला अफसरों ने मुख्यमंत्री को इस बात की जानकारी दी कि इन्वेस्टर समिट में मेहमानों की अगुवाई रेपिस्ट का आरोप लगे एक मंत्री से करवाना प्रदेश सरकार की छवि को उद्योगपतियों के सामने कमजोर कर सकता है और भी हो सकते हैं जल्द खुलासे। धार जिले की इस घटना के बाद जब हम उस होटल और मंत्री के गृह जिले बदनवार पहुंचे तो कई ऐसे राज सामने आए जो चौंकाने वाले हैं। नाम न छापने की शर्त पर पार्टी के स्थानीय कार्यकर्ता ने बताया कि मंत्री जी का अभी केवल एक केस सामने आया है, जल्द ही और भी मामले सामने आएंगे, क्योंकि मंत्री जी ने धार जिले के इस होटल को और बदनावर को केवल अपने गलत कामों का अड्डा बना रखा है। यही नहीं, मंत्री जी की इन हरकतों से शिवराज कैबिनेट के अन्य मंत्री व अफसर भी परिचित हैं, लेकिन अभी तक किसी ने कोई कार्रवाई करना उचित नहीं समझा। हनी ट्रैप में भी सामने आ चुका है दत्तिगांव का नाम। उद्योग मंत्री राजवर्धन सिंह दत्तिगांव के कारनामे सिर्फ धार जिले के इस होटल तक सीमित नहीं है। प्रदेश के बहुचर्चित हनी ट्रैप घोटाले में दत्तिगांव का नाम सामने आया था। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने करीबी नेताओं में से एक राजवर्धन सिंह से जुड़े अन्य खुलासे भी सामने आएंगे। हाईकोर्ट की शरण में पहुंचेंगे दत्तिगांव। अपने ऊपर लगे आरोपों का पर्दाफाश होते ही मंत्री दत्तिगांव आनन फानन में हाईकोर्ट की शरण पर पहुंचे, जहां उन्होंने लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पर रोक लगाने की गुहार लगाई। लेकिन हाईकोर्ट ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का सम्मान करते हुए दत्तिगांव की गुहार को सिरे से खारिज कर कोर्ट से बाहर जाने का रास्ता दिखा दिया। अपने ऊपर लगे आरोपों की बात सामने आने के बाद सोशल मीडिया और अखबारों, न्यूज चैनल पर चलाई जा रही उनके इस कारनामे की खबर रोकने के लिए दत्तिगांव हाईकोर्ट पहुंचे थे।